Hello friends, this is muktajain। स्वागत है आपका हमारे चैनल creativemaafashionboutique में। हम अपनी वीडियोस में साड़ी से ड्रेसेस दिखाते हैं, तो आज की वीडियो में भी मैं आपको साड़ी से बनी ड्रेसेस दिखाऊंगी, बट आज की वीडियो थोड़ी डिफरेंट होने वाली है। आज की वीडियो में मैं आपको उन क्लाइंट्स की ड्रेसेस दिखाऊंगी जिनकी एज 50 साल से ज़्यादा है। आज जो ड्रेस हम आपको दिखाने वाले हैं वो हमने इस तरह से डिज़ाइन किए हैं कि वो कंफर्ट भी आए, इजी टू कैरी भी हो और थोड़ा डिजाइनर लुक भी दें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, आप सबकी बहुत सारी क्वेरीज होती हैं जिसके आंसर आपको चाहिए होते हैं, तो हमने ये सोचा है कि हम एक क्वेश्चन आंसर का राउंड रखेंगे पूरा। तो अगर आपको जो क्वेश्चंस पूछने हैं वो आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, फिर हम उस एक वीडियो में उन सब क्वेश्चंस के आंसर दे देंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
पहली साड़ी मेरी पुणे क्लाइंट की है। इन्होंने हमें इंस्टाग्राम के थ्रू ही कांटेक्ट किया था। इनकी एज 50 प्लस है। इन्होंने स्पेशली मेंशन किया था कि इन्हें इनकी एज के अकॉर्डिंग ही थोड़ी सी फैंसी ड्रेस चाहिए। साड़ी भी इनकी काफ़ी प्यारी साड़ी है। पल्ले वाली साइड प्लेन है। इसमें आप देख सकते हो दो तरह के बॉर्डर लगे हुए हैं और अंदर वाली साइड मजेंटा शेड में है थोड़ा, वो सिल्क है और ये वाला प्योर क्रेप है। तो हम इन साड़ी से एक पार्टी वेयर ड्रेस तैयार करनी है, तो हम इसमें से पहले लेस पूरी निकाल लेंगे। जब भी हम कोई ड्रेस तैयार करते हैं तो उससे पहले हम साड़ियों में से लेस पूरी निकाल लेते हैं, उसके बाद ही हम ड्रेस तैयार करते हैं। इस साड़ी से हमने एक लहंगा सेट तैयार किया है। लहंगा हमने स्ट्रिंग वाला दिया है और कलियों वाला। कलियां हमने इस तरह से कटिंग की है, जो नीचे का गोल्डन बॉर्डर है वो एक साथ दिखाई दे, पूरा बॉर्डर लुक दिखाई दे। इसमें हमने वन साइड कलियां डाली हैं क्योंकि नीचे की साइड चौड़ा बॉर्डर था और हमने स्ट्रेट में ही कलियां ली हैं। साइड में हमने जीप रखी है, एक हुक आई रखा है और टसल्स हमने इसमें हल्की रखी हैं क्योंकि इसके ऊपर जैकेट आने वाली है। लाइनिंग इसमें हमने सेंटून की डाली है। ऊपर जो हमने जैकेट तैयार की है वो हमने थोड़ी लंबी तैयार की है। आप देख सकते हो इसमें हमने पूरे में लाइनिंग दी हुई है। और चोली लुक ही दिया है इसमें भी हमने जैकेट में। चोली में हम चोली वाले पार्ट में हमने हुक आई वाला पार्ट रखा है, ब्लाउज वाला। आ, इनका हमने थोड़ा लंबा रखा है क्योंकि उन्हें टमी दिखता हुआ नहीं चाहिए था, थोड़ा सोवर चाहिए था। और कुर्ती की लेंथ भी आप देख सकते हो जैकेट की हमने ज़्यादा रखी है। इसे हमने ए लाइन में दिया है। बैक नेक भी हमने छोटा रखा है। स्लीव्स हमने हाफ रखी हैं। जो साड़ी में एक लेस थी उसे हमने पतली करके नेक पे दी है और स्लीव्स में। स्कर्ट की मैचिंग का ही हमने दुपट्टा लिया है और उसमें साड़ी का जो एक बॉर्डर था हैवी वाला वो हमने इस दुपट्टे में दिया है। मेरी क्लाइंट को ये ड्रेस काफ़ी ज़्यादा पसंद आई है। जब वो हमें पिक भेजेंगे तो उसके बाद वो भी मैं आपको शेयर करूँगी। ये है इसका फाइनल लुक।
नेक्स्ट साड़ी मेरी दिल्ली क्लाइंट की है। इन्होंने हमें फेसबुक पे और इंस्टाग्राम दोनों पे देखा हुआ है। तो ये जब हल्द्वानी आई थी तो अपनी दो साड़ी लेके आई थी। एक येलो साड़ी है और एक मैरून कलर की साड़ी है। पहले मैं आपको येलो साड़ी दिखाती हूँ। ये सिफॉन की प्रिंटेड सी सेल्फ प्रिंट की साड़ी है और इसमें ग्रीन कलर का पूरा बॉर्डर लगा हुआ है। तो हमें इनकी भी सिंपल सी ड्रेस तैयार करनी है। इनकी एज भी 50 प्लस है। तो हमें सूट तैयार करने हैं इनके। इनके सूट में हमने कॉलर वाला सूट रखा है। फ्रंट में हमने लेस को ही डबल करके दिया है और स्लीव्स में भी हमने लेस दी है। आप देख सकते हो कितना प्यारा लुक आया है। येलो कलर काफ़ी सोवर लग रहा था। आप ग्रीन कलर की लेस से ये थोड़ा सा डिफरेंट लुक आ गया है और कॉलर भी हमने वी नेक के साथ ही दिया है। इसमें लाइनिंग हमने कॉटन की लगाई है क्योंकि एक एज के बाद कॉटन के अलावा कोई भी लाइनिंग कंफर्ट नहीं आती है। वो अपने साथ एक नाप का सूट लाई थी तो हमने सेम ए लाइन में कुर्ती दी है और स्टेट में हमने पैंट दी है। फुल इलास्टिक वाली पैंट है और इलास्टिक हमने काफ़ी सॉफ्ट डाली है। एक एज के बाद कमर में हार्ड इलास्टिक या फिर स्टिंग जैसी चीज़ कंफर्ट नहीं आती और रैसेस हो जाते हैं, इसलिए हम इसमें हमेशा सॉफ्ट इलास्टिक डालते हैं। ये है इसका फाइनल लुक। नेक्स्ट ड्रेस भी मेरी इन्हीं क्लाइंट की है, ये मैरून कलर की प्योर सिल्क की साड़ी थी। आ, तो इससे भी हमें एक सूट तैयार करना था। सूट में हमने जो पल्ले वाला पार्ट है उसे हमने चोली में दिया है और कटवर्क में हमने नेक दिया है इसमें। इसमें भी लाइनिंग हमने कॉटन की ही दी है और जो नेक बनाया है वो भी हमने फोल्ड करके बनाया है कि ज़रा सा भी बुकरम या कुछ भी उन्हें टच ना हो। बैक हमने सिंपल दिया है, शॉर्ट नेक में दिया है। स्लीव्स में हमने आगे लंबा बॉर्डर देखी तो सिंपल स्लीव्स धरी हैं। पैंट भी हमने चौड़ी मोरी की दी है। ये एक तरह से स्ट्रेट पैंट होती है। इनकी दोनों कुर्ती हमने ए लाइन दी है क्योंकि जो हिप पार्ट होता है वो थोड़ा सा कवर हो जाता है। स्ट्रेट कुर्ती में जो हिप पार्ट होता है वो दिखाई देता है। दुपट्टा हमने मैचिंग का सिफॉन का लिया है और जिसमें साड़ी का जो बॉर्डर था वो लगाया है। ये है इसका फाइनल लुक। इन ड्रेसेस में हमने हमेशा ख्याल रखा है कि हम थोड़ा सॉफ्टनेस देने की कोशिश करें, जिससे कि एक एज के बाद बिल्कुल भी उन्हें ईचिंग या किसी भी तरह की दिक्कत ना हो। अब जो साड़ियाँ मैं आपको दिखाने वाली हूँ वो मेरी फरीदाबाद क्लाइंट की हैं। इन्होंने हमें यूट्यूब के थ्रू ही कांटेक्ट किया था। उन्होंने यूट्यूब पे हमारी वीडियोस देखी थी। फिर इन्होंने हमें तीन साड़ियाँ भेजी हैं। एक येलो सिल्क में साड़ी है और एक प्योर क्रेप में फिरोजी साड़ी है।
लेसेस के साथ। और जो तीसरी साड़ी है वो भी बना, वो बनारसी साड़ी है। पहले हम उनकी एक साड़ी तैयार करके भेजेंगे, अगर वो फिटिंग सही आने के बाद हम उनकी बाकी ड्रेसेस तैयार करेंगे। पहले हमने उनकी एक साड़ी तैयार की है फिरोजी वाली। ये आप पूरी साड़ी देख सकते हो, ये प्योर क्रेप में साड़ी है, इसमें नीचे और ऊपर और साइड में बॉर्डर लगा है। मेरी क्लाइंट को तीनों सूट ही चाहिए थे बट डिफरेंट स्टाइल में, तो इस साड़ी से हमने सूट तैयार किया है। जो बॉर्डर था उसका हमने पैच दिया है चोली में। आप देख सकते हो कितना प्यारा और छोटा कॉलर दिया है। और इसकी स्लीव्स भी आप देखिए, हमने पफ स्लीव्स दी है, लेकिन हमने ऊपर से पूरी बंद दी है और नीचे से हमने खोला है, तो नीचे जो घेर आ रहा है वो बहुत प्यारा लग रहा है। ये डिफरेंट स्टाइल की पूरी ड्रेस बन के आई है। और इसमें सिफॉन का ही हमने दुपट्टा दिया है और जो साड़ी की लेसेस थी उसी में से एक लेस लेके हमने दुपट्टे में लगाई है। उन्होंने अपनी पिक भी भेजी है और वो काफ़ी सेटिस्फाइड है। अब हमने उनकी बाकी साड़ियाँ तैयार की हैं। पहले हमने येलो साड़ी तैयार की है। ये सिल्की साड़ी है जिसमें रेड कलर का बॉर्डर है चारों तरफ और इसका पल्ला भी रेड है। इस साड़ी से हमने एक सूट ही बनाया है और सूट हमने कॉलर वाला दिया है। जो रेड कलर का बॉर्डर था वो हमने फ्रंट में दिया है पूरा, और कॉलर भी हमने रेड कलर का ही दिया है। ये फ्रंट है इसका, आप देख सकते हो। इसमें हमने कली डाली है, कली हमने स्ट्रेट दी है और स्लीव्स दी हैं। स्लीव्स में हमने रेड कलर का बॉर्डर दिया है। इसे हमने थोड़ा सा, इससे हमने स्ट्रेट में ही बनाया है। कॉलर वाले में खासियत ये होती है कि बैक से ओपन नहीं होता। पैंट हमने इनकी नॉर्मल रखी है। पैंट के लिए उन्होंने अपना साइज़ भेजा था। आ, एक एज के बाद जो 50 प्लस ladies होती हैं, हम कोशिश करते हैं उनकी हम फुल इलास्टिक रखें अगर उनको रिक्वायर्ड है तो, और सॉफ्ट वाली इलास्टिक डालते हैं। लाइनिंग हमने कॉटन ही डाली है। दुपट्टे में जो साड़ी का बॉर्डर था पतला लेके उसे हमने दुपट्टे में लगाया है। ये है इसका फाइनल लुक। नेक्स्ट साड़ी हमारी ग्रीन कलर की है। ये बनारसी साड़ी है पूरी और उनकी फेवरेट साड़ी है ये। तो उनकी इच्छा थी कि इससे भी हम कोई सिंपल एंड सोबर सूट ही बनाएं, तो हमने इसमें भी हमने जो योक दिया है वो पल्ले वाले पार्ट से दिया है। आप योक का डिज़ाइन देख सकते हो। और ये हमने, उन्होंने ही हमें रेफरेंस पिक दी थी, तो इसे हमने सेम योक दिया है पल्ले के पार्ट का। और जो स्लीव्स आप देख रहे हो, स्लीव्स में भी हमने काफ़ी चौड़ा बॉर्डर दिया है। इसमें हमने चोली अलग दी है और नीचे का पार्ट अलग दिया है, क्योंकि योक तक का पार्ट हमने कट किया है। तो आप देख सकते हो चोली हमारी अलग है और नीचे पार्ट अलग है। जो हमने पैंट दी है वो सेम दी है, फुल इलास्टिक पॉकेट के साथ और सिंपल पैंट है। लाइनिंग हमने कॉटन ही यूज की है।
साथ ही हमने सिफोन का दुपट्टा डाई करा के गोल्डन पतली सी लेस इसमें दी है। ये है इसका फाइनल लुक। अब ये दो ड्रेस भी हम उन्हें भेजने वाले हैं।
फ्रेंड्स, कैसी लगी वीडियो? आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। हम अपने बुटीक में बच्चों से लेके बुजुर्गों तक की हर तरह की ड्रेस डिजाइन करते हैं। तो अगर आपको किसी की ड्रेसेस बनवानी हो तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं अपनी कांटेक्ट डिटेल डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। अगर हमारे ड्रेसेस की आप डेली अपडेट देखना चाहते हैं तो Creative Maa Fashion boutique के नाम से मेरा इंस्टा पेज है, वहां जाके आप फॉलो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, मिलते हैं नई वीडियो में नई ड्रेस के साथ। Thank you.